हलो इस्टुडेंट्स वेलकम बेक इन माई क्लास आएम राजेश सर्मा एंड यू आर बाचिंग माई चैनल इस्टेडी टाइम बाई राजेश सर्मा आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे कक्षा बारा की अंग्रेज जी की बुक फ्लेमिंगो का एड़ चेप्टर गोइंग इस्टानों की सेर यान विविन इस्टानों की सेर और यहां पर भी हम अंग्रेजी से हिंदी में इस चैप्टर की एक्स्प्रेशन करेंगे और जो भी यहां पर आपके डिफिकल्ट बर्ड्स आएंगे उनकी भी हम हिंदी मिनिंग्स देखेंगे और इस से पहले हम इसी प्राइम भाई राजे सर्मार वहां जाकर के आप मेरे लाश्ट वीडियो देख सकते हैं इसके अलावा यदि आप नए वियूर हैं और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यह सबसे पहला काम है प्यारे बच्चो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर ले और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स को इसके अलावा कमेंट बॉक्स में आप अपने बिचार जरूर लिखें तो आईए सुरू करते हैं लेट्स बिगिन तो सबसे पहले हम देखते हैं अबाउट दा ओथर यहनी ओथर के बारे म लेखक क्या चीज हमको बताना चाहता है इस लेशन के द्वारा ए आर बार्टन जो कि इसका लेखक है इस ए मौडर्न राइटर यह एक आधुनिक लेखक है फू लिव जिन जूरिक यह जूरिक में रहते हैं और राइट्स इन इंगलिस और अंग्रीजी में लिखते हैं इन The Theme of Adolescent Fantasizing and Hero Vorship in the story Going Places गोईंग पिलेशेज नाम की यह जो कहانी है जो बड़ी मज़धार कहानी है इसके अंदर बार्टन साब क्या हमको बताना चाहते हैं बार्टन एक्सप्लॉॉर्स इसमें बार्टन एक्सप्लॉर्स करते हैं The The Detective of Adolescent किसोर अवस्था का जो काल होता है बच्चों का जब बच्चे किसोर अवस्था में आते हैं तो वो किस तरह की उनकी दुनिया होती है पर जब बच्चे कलपनाओं से भरे रहते हैं यहां पर भी एक जो करेक्टर है इस चैप्टर का, साफी नाम का, साफीया नाम का, इसको हम शोर्ट में साफी कह सकते हैं, साफीया, अब एस उसाफिया नाम की जो लड़की है, ये अबी किसोर обस्ता में आयी है, अबी विद्ध्याले में पढ़ती है, उसके जो घरवाले हैं बहुत गरीव हैं ज्यादा मनला मध्यम बर्गे परिवार से भी थोड़ा इस्टर नीचा है लेकिन ये विभिन तरह की ऐसी कलपनाएं करती है जिसकी पूरी होने की कहीं कोई आशा नहीं है जैसे ये कहती है कि मैं एक बुटिक खोलना चाऊंगी अभी विद्ध्याले चोड़ करके बुटिक खोलूंगी तो उसकी एक सहेली जानसी उससे ये कहती है कि भई बुटिक खोलने के लिए बहुत सारा पैसा चाहिए तेरे पास पैसा कहां से आएगा तो वो अपनी बरती है कि मैं एक हीरोइन बन जाओंगी मैं एक मैनेजर बन जाओंगी मैं जो है एक फैसंट डिजाइनर बन जाओंगी अब जैसे बनना बड़ा शान है यानि उसको लगता है कि मैं जो चाहूंगी वो बन जाओंगी उसको अभी इस दुनिया के जीवन के जो कठोर अनु वरता हुआ जो खिलाडी है उसे अपना हीरो मान लेती है डैनी केजी और कल्बनाओं में उससे मिलती भी यह और घर में भी यह प्रचार करती है कि मुझे मेरी जो है आज डैनी केजी से मुलाकात हुई थी और उसने मुझसे फला जगे पर मुझे को मिलने बुलाया है इसके अलावा उसने मुझसे और भी बहुत सारी बात की है इस तरह की चीजें जो है इस पार्ट के अंदर हम देखेंगे कि किस तरह बच्छे जो है फेंटेसी करते हैं और किस तरह हीरो वर्शिप करते हैं इसलिए बने रहे मेरे साथ और देखें वीडियो को सुरू से अंद तक वेनाई लीफ साथी सेट कमिंग हॉम फ्रॉम फ्रॉम स्कूल आइंग वोटिक जब मैं इस्कूल छोड़ दूंगी तो मैं एक बॉटिक खोलूंगी अब ये बुटिक क्या होता है बुटिक एक ऐसी दुकान का नाम है जो जिसके अंदर महिलाओं के वस्तर बेचे जाते हैं जांसी जांसी जो उसकी सहली है वो अपनी बाहों को अपनी सहली सौफी के गले में डालती है और गली में साथ साथ चलती है लुक्ट डाउटफुल और जब वो सौफी ये गोशना करती है कि मैं एक बुटिक खोलने जा रही हूँ तो वो थोड़ी सी डाउटफुल दिखाई देती है थोड़ी सा संदे उसकी आँखों में नज़राता है टेक्स मनी सौफ सम्थिंग लाइक देट तब जानसी उससे कहती है एसे कामों में इस तरह के जो काम होते है उसमें टेक्स मनी या नी धनकी ज़रत पड़ती है पैसा चाहिए तो कान यदि तू खोलना चाहती है बुटिक खोलना चाहती है तो उसके लिए पैसा कहां से आएगा I will find it सौफी सेट staring far down the street कली मैं आगे की तरफ घूरते हुए staring करते हुए वो कहती है कि I will find it अरे मैं इससे प्राप्त कर लूँगी यानि मैं पैसा कहीं से कहीं से इंतरजाम कर लूँगी पैसे का take you a long time to save that much तब आगे जानसी उससे समझाती हुई ये कहती है कि भई take you a long time यानि आपको बहुत लंबा समय लगेगा तो save that much यानि इतना धन बचाने के लिए जितने धन में एक बुटिक खोली जा सके यानि बुटिक खोलने की जान तक बात है तो बुटिक खोलने में जितना धन चाहिए उस धन को बचाने में तुमको बहुत समय की जुरत है well I will be a manager then तब आगे कहती है वो सौफिया कि तब मैं एक manager बन जाऊंगी yes of course to begin with till I have got enough अरे हाँ बास्तम में till I have got enough यानि मैं सुरुआत कर दूँगी किसी बैंक में manager बन जाऊंगी और जब मेरे पास enough यानि परियाब पैसा हो जाएगा but anyway लेकिन चड़ो छोड़ो इस बात को I know just how it is all going to look मैं जानती हूँ कि ये सब कुछ किस तरह का दिखाई देता है यानि ये सारी चीज़ें कैसी दिखाई देती है they wouldn't make you manager state of soft तब जान सी उसको समझाती है क्या कहती है वो कि soft ऐसा है कि वो सीधे ही तुमको manager नहीं बनाएंगी यानि जैसा तुम कहती हो कि मैं manager बन जाऊंगी तो ये तुमारे हाथ की बात नहीं है वो तुमको सीधे ही manager कैसे बना देंगी I will be like Mary Quant तब Sophie आगे अपनी बात को जारी रखती है और कहती है कि मैं Mary Quant की तरह बन जाऊंगी Sophie said I will be a natural they will see it from the start मैं सभाविक रूप से काम करूंगी और वो इस चीज़ को सुरुआ से देखेंगी I will have the most amazing shop this city has ever seen और इसके बाद मैं मेरी जो दुकान में खोलूंगी जो मैं बुटिक खोलने जा रही हूं वो बहुती आश्यरेजनक होगी यानि इतनी amazing होगी कि इस सहर में इस से पहले कभी ऐसी दुकान नहीं खुली होगी जान सी knowing they were bought ear marked for the biscuit factory अब जान सी जो उसकी सहली है वो इस तरह की fancies नहीं करती है reality में जीती है बास्तिविक्ता में जीती है तो वो इन सारी चीजों को जानती है तो इन सारी चीजों को जानती है वो और वो ये भी जानती है कि हमारा जनम जो है जो है बिस्किट फेक्टरी में काम करने के लिए ही लिए हुआ है जैनि हम येर कमार्ड कर दिए गए हैं ग़ोड कि तरफ से येर कमार्ड का मतलब होता है पहले से ही टे किया हुआ कोई बात या कोई कारिकरम बिकेम मेलन कॉली और इससे वो उदास हो जाती है मेलन कॉली मेलन कॉली का मतलब होता है मेलन कॉली मेलन कॉली मनला उदास होना और इस तरह वो जांसी जो है उसकी बात सुन सुन के थोड़ी उदास हो जाती है सी विष्ट सौफी बुलंड से दीज तिंग्स तब वो मन में ये कामना करती है सी विष्ट कि सौफी को इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए यानि ये सौफी इस तरह की बात क्यों करती है हवा में उडान क्यों वरती है बेन दे रिष्ट सौफी जी स्ट्रीट और जब ये दोनों सहे लिया सःफी की स्ट्रीट में पहुची यानी सवी की गली में पहुची यानी उस रस्ते में पहुची जहां सवी का मकान था तब जानसी सेट जांसी ने कहा अभी कुछ और महने लगेंगे हमारी पड़ाई पूरी होने में सौफ यू रियली शुड़ भी सेंसीबल तब वो समझाती हुई कहती है जांसी अपनी सहेली सौफिया से कि सौफिया तुम को सेंसीबल हो जाना चाहिए अब यानि तुमको समझदारी से काम लेना चाहिए सेंसीबल मनलब समझदारी दे डॉंट पे वैल फॉर शौब वर्क यू नो डेट दे डॉंट पे वैल वैल यानि अच्छी तरीके से या ठीक ठाक पे का मतलब पैसा देना पैसा चुकाना फॉर शौब वर्क दुकान का काम यानि बे लोग दुकान के काम का पूरा-पूरा पैमेंट नहीं करते हैं यानि पूरा-पूरा यानि ढंग से पैमेंट नहीं देते हैं यू नो डेट तुम इस बात को जानती हो और तुम्हारे डेट इस बात की तुमको कभी भी अनुमती नहीं देंगे यानि कभी भी अलाओ तुमको नहीं करेंगे डेट मनला फादर और एन एक्ट्रेस अगे सौफी फिल कलपना में आगे उडान बरती हुई कहती है चलो ऐसा है मैं एक अक्ट्रेस बन जाऊंगी यानि एक हीरोई बन जाऊंगी और तुम जानती हो कि इस काम में पैसा ही पैसा है, रियल मनी है यस, and I could maybe have the boutique on the side और जब मैं हीरोई बन जाऊंगी, अक्ट्रेस बन जाऊंगी यह जो नाईकाएं होती है वो पूरे समय काम थोड़ी करती है दू दे क्या वह ऐसा करती है क्या यह हिरोइन पूरे समय काम करती है एनिवे चलो छोड़ो दैट और फैसन डिजाइनर चलो ठीक है यदि ऐसा नहीं हुआ तो मैं एक फैसन डिजाइनर बन जाओंगी यूनो जानती हो कि something a bit sophisticated जो कि एक थोड़ा सा अच्छा काम है थोड़ा सा परिस्क्रत काम है sophisticated एंड सी टर्णेट इन थूदा ओपन स्ट्रीट और लीविंग जांसी standing in the rain और तब सी टर्णेट वो घूमती है इन थूदा ओपन स्ट्रीट और स्ट्रीट के खुले हुए दरवाजे से अंदर लीविंग जांसी standing in the rain और अपनी सहेली जांसी को बरसात में भीगते हुए छोड़कर के यानि गली में अपनी सहेली जांसी को बरसात में भीगते हुए छोड़कर के वो भाग करके गली के खुले हुए दरवाजे से अंदर चली जाती है मुड़ती है और चली ज यानि कभी मेरे पास धन इकट्टा हुआ तो मैं एक बुटिक खरीदूंगी और उसकी ये बात सुनकर के उसकी सहेली जानसी उससे पीछे से ये कहती है कि ऐसा है कि यदि कभी तुमारे पास धन आजिया है यानि कभी तुमारे पास इतना धन आजिया है तो क्रपिया हमारे लिए एक अच्छा सा घर भी खरीद देना रहने के लिए इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद सौफी जब घर पहुशती है सौफी अब घर के अंदर उसका जो पापा है, जो फादर है, वो क्या कर रहा है इस वक्त, स्कूपिंग शेफ़र्ड पाई, शेफ़र्ड पाई का मतलब होता है, आलू मिस्तित मांस, तो शेफ़र्ड पाई वो खा रहा है, ठूंस रहा है, खा क्या रहा है, ठूंस रहा है, कल्चे ज स्कूपिंग कर रहा है अपने माउथ में और इतने ज्यादा बर-बर के खा रहा है जितना वो कर सकता था His plump face is still grimy and sweet mild from the day और उसका फूला हुआ चेहरा Plump face is still grimy and sweet अभी भी गंदा काला और पसीने से भरा हुआ है Sweet sweet का मला होता है पसीना एक S W E A T sweet यानी पसीना यहां पर आप थोड़ा भ्रमित नहीं हो S W E T sweet का मला मिठाईयां होती है लेकिन S W E A T थोड़ा मिनिंग में अंतर है तो sweet जब भी आएगा तो आप उसको समझे पसीना का ही मिठाई मत समझ लेना Marred from the day और दिनवर की जो उसने मेहनत की दिनवर का जो काम किया उसके जो है फादर ने उसके कारण उसका चेहरा इस तरह ग्रीमी और स्वीट से भरा हुआ था अपने पिता की चेहर पर पीछे से लटकते हुए छोटे डेरिक ने कहा कि पिता जी ये बेहन ये जो बेहन है मेरी सौफी ये ये समझती है कि पैसे पेड़ पर उगते है क्या ये ऐसा नहीं समझती देर मदर साइट अब उनकी बात सुनकर के सौफी की मा जो साइद वहीं काम कर रही है वो थोड़ी आह वरती है कि क्या कड़ेस खड़ा हो गया रोज की इसी तरह की बाते हैं होती है इनमें तो देर मदर साइट ये आह वरी उसने सौफी वास्ट हर बैक स्टूब्ड ओवर दा सिंक अब चूंकि उस वक्त उसकी मा जो है सिंक पर साइद बरतंद हो रही थी तो थोड़ी जुक करके वो सिंक पर अपना काम कर रही थी अब पीछे से उसने जो एपरन पहन रखा था और एपरन के जो डोरियां होती है और उनकी जो गांट होती है वो बहुती डेलिकेट थी कहने का मलब बहुती सुन्दर गांट थी और उसकी जो कमर थी वो थोड़ी जुकी हुई थी अब चुकि वो एज में भी काफी बूड़ी थी तो सौफी ने जब इस चीज को देखा कि मेरी मा की कमर जुकी हुई है और एक तरफ एपरन में इतनी सुन्दर गांट लगा रखी है तो कहीं कोई मेल नहीं है एनि बहुत ही ए समांग का इंक इन कॉंगिविटी है इन चीजों के अंदर देलिकेट सीमिंग वो और देखा कुमल अच्छी दिखने वाली सुन्दर दिखने वाली गांट और चुकी हुई कमर अब कमरे में और क्या क्या चीजे है एनि खिलकियों से बिलकुल अंधेरा होने का एसास ये बता रहा था कि अब शाम हो गई थी यानि खिलकी से बार कुछ भी नहीं दिख रहा था कहने का मनला अंधेरा दिख रहा तो इस बात का एसास हो रहा था कि अब इबनिंग हो गई है और जो छोटा कमरा था वाज इस्टीमी उसमें भाप भरी हुई थी रामदा स्टॉप चूले की यानि जो स्टॉप जल रहा था स्टॉप के कारण पूरे कमरे के अंदर भाप सी भरी हुई थी गरम गरम इसके अलावा बनियान पैन के बैचे हुए सौफी के पिता के द्वारा ली जाने वाली भारी भारी सास्व के कारण कमरा पूरी तरह से कलटर्ड हो रहा था इसके अलावा the table and the dirty washing piled up in the corner इसके अलावा dirty washing piled up in the corner कमरे के कौने में गंदे कपड़े जो धुलने के लिए पड़े हुए तो उसका भी धेर लगा हुआ था यानि भूत अस्त व्यस्त कमरा वो लग रहा था तो सौफी फैले tightening in her throat इन सारी चीजों को देख करके सौफी को ऐसा लगा कि जैसे उसके गले में कुछ हो रहा है उसने दवाब सा महसूस किया अपने गले में अपनी सांस रुकती हुए उसने महसूस की टाइटनिंग महसूस की अपने throat में गले में यानि उसे वो अच्छा नहीं लगा इसलिए वो कमरे से बाहर निकल गई अपने बड़े भाई जौफ के पास दूसरे कमरे में अब दूसरे कमरे में सायद उसका बड़ा भाई जिसका नाम यहाँ पर जिससे हमारा पर्चे होता है जौफ यह जौफ नाम का उसका बड़ा भाई है तो उसके कमरे में वो वहाँ से चली जाती है अब यह जौफ क्या कर रहा है अपने कमरे में वो अपने कमरे में जो की बिलकुल बगल वाला ही कमरा है तो नीलिंग नीलिंग का मला होता है गुटनों के बल जुका हुआ होना, अब वोगटनों के बल बेटा हुआ है फर्स पर, और क्या कर रहा है, टिंकरिंग विदे पार्ट ओफ इस मोटर साइकिल, over some न्यूज़ पेपर, spread on the carpet, यहनि कारपेट पर, एक न्यूज़ पेपर बिचा हुआ है पुराना, यहनि एक अ राटिंकर कामलना है यहां पर ठीक करना है he was three years out of school अब यह job को school छोड़े हुए तीन साल हो चुके है यानि तीन साल पहले ही यह school छोड़ चुका है an apprentice mechanic और अब यह एक apprentice mechanic है यानि प्रिशिक्षू mechanic है मिस्ट्री है motorcycle का traveling to his work each day to the far side of the city और अपने काम के लिए सेर से काफी दूर यात्रा करता है हर रोज he was almost grown up now अब लगबग यह काफी बड़ा हो गया है पूरी तरह से grown up हो गया है grown up का मनला पूरी तरह से वयस्क हो गया है and she suspected areas of his life about which she knew nothing और सौफी अब यह doubt करती है यह suspect करती है जीवन के उन छेत्रों के बारे में जिसके बारे में वो कुछ भी नहीं जानती यानि जीवन के उन छेत्रों के बारे में सौफी संदे करती है किसके जीवन के छेत्र जौफ के जीवन के छेत्र जिनके बारे में सौफी को किसी भी तरह की जानकारी नहीं है अब क्यों नहीं है उसको जानकारी जौफ के जीवन की के जो अन्छुए जो पहलू है उनकी सौफी को जानकारी क्यों नहीं है about which he never spoke क्योंकि उनके बारे में जौफ ने सौफी को कभी भी नहीं बताया था इसलिए उसको जानकरी नहीं है वो बहुत कम बोलता है और जब भी बोलता है तो खुद चला करके ही बोलता है words had to be prized out of him like stones out of the grounds उसके मुँसे सब्द इस तरह प्राइजड आउट होते है जिस तरह जमीन में से पत्थर खोद करके निकालना यानि जमीन में से पत्थर खोद करके निकालना इस टॉंस को ग्राउंड में से निकालना जितना कठिन काम होता है उतना ही कठिन काम जौफ के मुँसे सब्दों को निकलवाने में होता है प्राइज डाउट का मनला बाहर निकालना कचनाई के साथ और सौफी उसकी साइलेंस से यानि उसकी चुपी से यानि चुप रहता है तो उसकी चुपचाब रहने की आदत से सौफी को बहुत जीलस है जीलसी रखती है कहने का मनला बहुत ही जलती है बेन ही वाजन्ट स्पीकिंग और जिस बक्त यह जो जौफ है जब बोलता नहीं है तो सौफी यह समझती है कि इस वाज जैज दो ही वाज अवे समवेर इसका मतलब यह कि बिचारों में यह कहीं खोया हुआ है और इसके विचार पता नहीं कहीं दूसरी जगे पहुचे हुए है Out there in the world बाहर किसी और दुनिया में In those places, उन्हें स्थानों में She had never been जहां सौफी कभी भी नहीं गी थी Whether they were only the Outlying districts चाए वो सहर के बाहर के गाओं की बात हो हो सकता है कि वो सहर के बाहर Outlying districts होते हैं यानि सहर के बाहर की सीमाओं के पास बसे हुए गाओं हो सकते हैं या स्थान हो सकते हैं और places beyond the surrounding country इसके अलावा इस country के सहर के चारों तरफ जो country है country का मतलब होता है देश लगन याँ पर country का मतलब होता है गाओं तो यह आप समझें country का मतलब देश भी होता है और गाओं भी होता है blaze, blaze से भी हम country कहते हैं तो और places beyond in the surrounding country तो ऐसे इस्थान भी हो सकते हैं सहर के आस पास वाले जो गाओं है बेस्थान भी याँआपर हो सकते हैं, who new, किसको पता है, they attend a special fascination, ये इस्थान, उसके लिए बहुत ही बिसेश fascination रखते थे, बहुत ही जादा आकरशन रखते थे, simply because, सिर्फ इसलिए, they were unknown to her, क्योंकि ये इस्थान उसके लिए अंजान थे, unknown थे, and remained out of our reach, इसके अलावा ये इस्थान उसकी दूर थे, तो dear friends, that's all for today, see you again in next video, till then keep watching my videos, have a nice time, have a great day, thank you very much for watching.